नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तों पस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके जिहां बड़ी से बड़ी पथरी भी होगी तीन दिन में बाहर बस खाली पेट पी लें कुछ घरेलू जूस जो हम आपको बता रहे हैं आपके लिए बेहद ही कारगर और फायदेमंद जूस है यह किड्नी में स्टोन की समस्या आजकल आम हो चली है इसकी बड़ी वजह खान पान की गलत आदते होती हैं जब नमक एवं अन्य खनीज जो हमारे मुत्र में होते हैं वे एक दूसरी के संपर्क में आते हैं या अगर किसी कारण से पेशाव गाढ़ा हो जाता है तो किड्नी के अंदर छोटे छोटे पत्थर जैसी कठोर वस्तुएं बन जाती हैं जिन्हें गुर्दे की पत्थरी के रूप में जाना जाता है गुर्दे की पत्थरी अलग-अलग आकार की हो सकती है कुछ एक पत्थरी रेत के दानों की तरह बहुत ही छोटे आकार की होते हैं तो कुछ बहुत ही बड़े आमतोर पर छोटे मोटे पथरी मुत्र के जरिये शरीर से बाहर निकल जाते हैं। लेकिन जो पत्री आकार में बड़ी होती है वे बाहर नहीं निकल पाते हैं एवं मुत्र के बाहर निकलने में बहुत ही बाधा डालते हैं उससे बहुत ही ज़्यादा पीडा हुत्पन होती है पत्री का दर्द कभी कभी बरदाश्ट से बाहर हो जाता है इसमें पेशाब करने में बहुत दिक्कत होती है और कई बार पेशाब रुक जाता है पथरी होने की कोई उम्रे नहीं होती है यह किसी भी उम्रे में हो सकती है यहाँ पर हम आपको पथरी के कुछ एक आसान घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं जिसके बदोलत आप उससे छुटकारा पा सकते है जिहां नारियल का पानी पीने से पथरी में फायदा होता है पथरी होने पर नारियल का प्रती दिन पानी पीना चाहिए करेला वैसे तो बहुत कड़वा होता है पर पथरी में यह रामबान की तरह कारे करता है करेले में मैगनेश्यम और फासफोरस नमक तत्व होते हैं जो पथरी को बनने से रोकते हैं 15 दाने बड़ी इलाची के एक चमच खरबूजे के बीज की गिरी और दो चमच मिश्री एक कप पानी में मिलाकर सुबह शाम दो बार पीने से पथरी निकल जाती है अंगूर में अलब्यूमीन और सोडियम क्लोराइड बहुत ही कम मातरा में होता है इसलिए किड्नी में श्टोन के उपचार के लिए अंगूर को बहुत ही उत्तम माना जाता है चूकि इन में पोटेशियम नामक और पानी भरपूर मातरा में होते हैं इसलिए अंगूर प्राक हुआ जामुन खाना चाहिए किनी से स्टोन को निकालने में बथुए का साग भी बहुत ही कारगर होता है इसके लिए आप आधा किलो बथुए के साग को उबाल कर छान ले अब इस पानी में जरासी काली मिर्च जीरा और हलका सा सेंधा नमक मिला कर दिन में चार बार पीने से शिघर ही फायदा होता है आवला पथरी में बहुत ही फायदा करता है आवले का चोन मूली के साथ खाने से मुत्राशय की पथरी निकल जाती है प्याज में गुर्दे की पथरी के इलाज के लिए और शद्य गुन पाये जाते हैं इसके प्रियोग से हम किड्नी में स्टोन स निजात पा सकते हैं लगभग 70 ग्राम प्याज को पीश कर और उसका रस निकाल कर पिए सुबह शाम खाली पेट प्याज के रस का नियमित सेवन करने से पथरी छोटे-छोटे टुकड़े होकर निकल जाती है जीरे और चिनी को बराबर मातरा में पीश कर एक एक चमच ठंडे पानी से रोज तीन बार लेने से लाव होता है और पथरी निकल जाती है सहजन की सबजी खाने से गुर्दे की पथरी तूट कर बाहर निकल जाती हैं आम के पत्ते च्छाओं में सुखा कर बहुत बारिक प्थरी कि समस्य से निपटने के लिए केला जरूर खाना चाहिए क्योंकि इसमे विटामिन 200 को बनने से रोकता है और तोड़ता भी है विटामिन बेसिक्स विटामिन B के अन्य विटामिन के साथ सेवन करना किड़नी में स्टोन के इलाज में काफी मददगार माना जाता है मिश्री सौफ सूखा धनिया को लेकर के 50-50 ग्राम के मातरा में लेकर देड़े लीटर पानी में रात को भिंगो कर रख दीजिए आप और अगली श कोफी एवं अन्य पेपदार्थ जिसमें कैफीन पाया जाता है उन पेपदार्थों का सेवन बिल्कुल मत कीजिए हो सके तो कोल ड्रिंग ज्यादा मातरा में पीजिए शुद्ध तूलसी का रस लेने से भी पत्री को यूरीन के रास्ते निकलने में मदद मिलते हैं कम से कम एक महिना तूलसी के पत्तों के रस के साथ शहद लेने से बहुत लाब मिलता है तूलसी के कुछ एक ताजे पत्तों को भी रोजाना चबाना चाहिए जीरे को मिश्री की चासनी अथवा शहद के साथ लेने पर पत्री घुलकर पेशाब की रास्ते निकल जाती है निम्बू जैतुन का तेल मिला करके सेवन करने से जल्दी आराम मिल जाता है निम्बू का रस और जैतुन का तेल पूरे स्वास्थ के लिए भी बहुत अच्छा रहता है बेल पत्थर पर जरा सा पानी मिला करके घीस लें इसमें एक साबूत काली मिर्च डाल कर सुबह काली मिर्च टानी शुरू कर दें और फिर एक तक आ जाएं दो सब्ता के इस प्रयोग से पथरी समात हो जाती है याद रखें एक बेल पथर दो से तीन दिन तक चलेगा आपका जिहां तो अगर आप इन उपायों में से किसी कोफी सही ढंग से अपना करके कारे करते हैं तो आप वाद नमस्कार दोस्तों